फार्म बिल के बारे में किसानों के साथ आठ बार बात हो चुकी है, अभी नौवे दौर की बातचीत चल रही है आप इसे कैसे देखते हैं, क्या किसान सरकार की बात नहीं समझ पा रहे हैं, या सरकार किसानों की स्थिती नहीं समझ पा रही है किसान 26 जन्वरी को एक विशाल रैली, ट्राक्टर रैली निकालने की उजना बना रहे है देखिए, मुझे ठीक ठीक नहीं पता कि वो क्या चीज है जो पंजाब और हर्याना के किसानों को वाकई में परिशान कर रही है ऐसा नहीं लगता कि नई नीती से यहां के किसानों को कोई परिशानी है, मैंने उन में से कई लोगों से बात की है, उन्हें वैसा नहीं लगता तो मुझे लगता है कि देश के विभिन क्षेतरों में या देश के विभिन राजियों में कुछ खास चिंताएं हो सकती है तो मुझे लगता है कि ये महत्वपूर्ण है क्योंकि ये इतना आगे बढ़ चुका है और बेमतलब किसान सड़क पर बैठे हैं जिससे बाकी लोगों को बहुत परेशानी हो रही है और वे खुद भी बहुत तकलीव जेल रहे हैं और सरकार भी ठीक से काम नहीं कर पा रही है क्योंकि लगातार ये विरोध चलते रहते हैं तो मेरे ख्याल से सबसे अच्छा ये होगा कि इन कानूनों को देश के लिए सिफारिश बना दिया जाए सबसे अच्छा होगा कि वे राज्य सरकारों के नेत्रित्व को समझाने की कोशिश करें कि इन कानूनों का क्या महत्व है इससे राज्यों में किस तरह के निवेश आएंगे किस तरह का विकास होगा और किस तरह से बुनियादी धांचे बनेंगे इससे किस तरह की कोल्ट चेन बनेगी और मूल्य वृद्धी करने वाली बुनियादी धांचे तयार होंगे और अगर राज्य नीती को नियंतरित करना चाहते हैं अगर उन्हें डर है कि कॉर्पोरेट्स खेती पर अपना अधिकार जमा लेंगे तो राज्य उन पहलूं को कंट्रोल करने के लिए कानून में बदलाव कर सकते हैं हर राज्य में उनकी चिंताएं अलग हो सकती हैं क्योंकि हर जगा खेती ही अलग है तो मुझे लगता है ये आगे बढ़ने का तरीका होगा लेकिन अभी ये अफसोस की बात है कि इतने सारे लोग बेकार में तकलीव जहल रहे हैं मुझे लगता है कि ये एक बड़े पैमाने पर फैली हुई गलत फहमी है मैं किसी एक समूह की बात नहीं कर रहा हूँ मुझे लगता है कि कही न कहीं उन्होंने इसे ठीक से नहीं पढ़ा और ये लोग समझ नहीं पाए वो क्या कह रहे हैं और अब सुप्रीम कोर्ट भी शामिल हो गया है और दुर्भाग्य से हम एक तरह से हम सभी प्रमुख संस्थानों को जो इस देश के लिए महत्वपूर्ण है इस तरह के विवाद और बहस से जोड़कर उनको महत्वहीन बना रहे हैं और हर जगा कोई इस बहस पर अपनी राय दे रहा है मुझे लगता है अब समय आ गया है कि सरकार इस कानून को एक सिफारिश बना दे और हर राज्य अपने किसानों से सलह मशवरा करके उनकी जरूरतों के अनुसार नीती में अपने मन चाहे बदलाव ला सकता है मुझे लगता है कि यही आगे बढ़ने का तरीका है मुझे लगता है